हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Edu Future चैनल पे। हम लोग क्लास 12 का टॉपिक लेके चल रहे हैं और वो टॉपिक हमारा क्या था, Co-ordination compound. इस Co-ordination compound का आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक उठाने जा रहा हूँ और वो है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। एक्चुअली में हम लोग वैलेंस बॉन्ड थ्योरी पढ़ चुके हैं। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी जिसके द्वारा ये बताया गया था कि हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट क्या था, डायरेक्शनल प्रॉपर्टी जो थी Co-ordination compound में वो क्या थी, और साथ में हम लोग ये भी पढ़ चुके थे कि उससे हम थोड़ा बहुत मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ का भी पता कर सकते थे। तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की आवश्यकता क्यों पड़ी? एक्चुअली में वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का जो कॉन्सेप्ट था उस कॉन्सेप्ट में बहुत सारी खामियां अवेलेबल थी। अब इस खामियों के साथ हम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के द्वारा उस सारे खामियों को हम क्या कर सकते थे, हम उसको सही कर सकते थे। जैसे मैंने आपको बताया कि मैं ये पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक का जो कॉन्सेप्ट था वो प्रॉपर वे में नहीं था उसमें, साथ ही वो कलर कॉन्सेप्ट को नहीं बता रहा था, कलर कॉम्प्लेक्सेस का कुछ कॉन्सेप्ट को नहीं बताया जा रहा था उस फील्ड के द्वारा। तो ये सब प्रॉब्लम था, इन्हीं प्रॉब्लम की वजह से क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की ज़रूरत पड़ गई। अब देखते हैं हम लोग क्रिस्टल फील्ड थ्योरी देखिए क्या कहता है। देखो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी जो आपके सामने था वो क्या कह रहा था। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कहता था कि एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, मतलब मेटल और लिगेंड के बीच में क्या है, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। कुछ यही कॉन्सेप्ट था ये। ओके, और क्या बताया जा रहा था कि जब ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है इसका मतलब क्या है, एक टाइप का कोवैलेंट बॉन्ड है, क्योंकि कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी कोवैलेंट बॉन्ड का ही एक टाइप माना जाता है। ओके, तो लिगेंड और मेटल के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है जिसमें लिगेंड जो होता है वो मेटल को अपना लोन पेयर इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करता है। ये ऐसा ही कुछ कॉन्सेप्ट था। लेकिन आपको पता होना चाहिए क्रिस्टल फील्ड थ्योरी कुछ अलग टाइप का कॉन्सेप्ट दे रहा है इससे। एक्चुअली में ये electrostatic model of coordinate compound को रिप्रेजेंट करता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक मॉडल कहने का मतलब जहाँ पे ये इसको कोवैलेंट बॉन्ड के तरह देख रहा था, वहीं पे क्रिस्टल फील्ड थ्योरी जो है इसको आयोनिक बॉन्ड के जैसा बिहेव कर रहा था। पहली बात। दूसरी बात क्या कि it shows interaction between the central atom and ligand is ionic in nature. वही है ये, आयोनिक इन नेचर। और जो मेटल है और लिगेंड है ये दोनों पॉइंट चार्ज के जैसा एक्ट करता है, वही है, acts as a point charge.
पहला कॉन्सेप्ट जो आपका क्रिस्टल फील्ड थ्योरी का था वो यही था कि उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शंस अवेलेबल है और लिगेंड और मेटल दोनों पॉइंट चार्ज के जैसा एक्ट करते हैं। तो आखिर ये कैसे पॉसिबल है? आप इसको ऐसे समझो कि जब हम मेटल के साथ लिगेंड को जोड़ते हैं, मेटल के साथ जब लिगेंड को जोड़ते हैं तो मैंने बताया था ना कि लिगेंड दो टाइप का हो सकता है, या तो ये निगेटिवली चार्ज होगा या फिर ये न्यूट्रल होगा। मैंने आपको बताया था ना दो टाइप का होता है, या तो निगेटिवली चार्ज होगा या न्यूट्रल होगा। अगर निगेटिवली चार्ज है तब तो भाई ये पॉजिटिव के, तब तो ये मेटल क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज के जैसा एक्ट करेगा। अब न्यूट्रल है तो फिर आयोनिक कैसे है? अब देखो अच्छा, इसमें हमेशा याद रखना है कि मेटल जो है वो पॉजिटिवली चार्ज के जैसा एक्ट करता है, लिगेंड या तो निगेटिवली चार्ज होगा या न्यूट्रल होगा। तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल आयोनिक के जैसा कैसे एक्ट करेगा? आप इसको ऐसे समझो, मान लो मैं एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल उठा रहा हूँ H2O, मान लो मैं एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल उठा रहा हूँ CO। तो आप क्या समझते होगे कि H2O जो होता है उसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के ऊपर डाइपोल होता है ना, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के ऊपर डाइपोल होता है ना, क्योंकि ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इस पर डेल्टा नेगेटिव चार्ज, और हाइड्रोजन मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव है तो इस पर क्या होता है, डेल्टा पॉजिटिव चार्ज। तो देखो तो एक डाइपोल है ना, इसका मतलब इसका इंटरेक्शन जो होगा, इस लिगेंड का जो इंटरेक्शन होगा ना, वो फ्रॉम the region of क्या होगा, ऑक्सीजन होगा, क्योंकि निगेटिव चार्ज मेरा यहाँ है। उसी तरह से अगर हम लोग बात करते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड का, तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में अगर हम लोग देखें तो ऑक्सीजन क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव टाइप का बिहेवियर है, और इसका क्या है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव टाइप का बिहेवियर है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ भी देखो डाइपोल है, तो डाइपोल कहने का मतलब क्या हुआ कि इसका इंटरेक्शन, ये जो अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा वो किधर से डोनेट करेगा, ये ऑक्सीजन के टुवर्ड्स डोनेट कर सकता है। ओके, तो कुछ ऐसा ही बात बताया गया कि इसमें क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के पहले कॉन्सेप्ट में। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हम लोग देखने जा रहे हैं। देखिए आगे का कॉन्सेप्ट है central atom considered as positive charge और लिगेंड जो आयनिक है, वही चीज़ बताया गया जो मैंने अभी आपको बताया। Neutral ligand considered as negatively charge due to dipole, जैसे H2 और NH3 जैसे देखो तो NH3 में क्या है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, नाइट्रोजन पे क्या होगा डेल्टा नेगेटिव चार्ज, और इस पे क्या हो जाएगा डेल्टा पॉजिटिव चार्ज, है ना। अमोनिया का जो स्ट्रक्चर होता है देखिए कुछ ऐसा ही होता है ना, तो कुछ यही है। ये जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है तो इस पे क्या होगा नेगेटिव, और इस पे क्या होगा delta positive, delta positive, delta positive, कुछ इस टाइप का चार्ज डेवलप हो जाएगा। तो न्यूट्रल एटम जो होगा उसमें क्या होगा, डाइपोल होगा, और जो निगेटिवली चार्ज आयन है वो तो निगेटिवली चार्ज आयन है ही है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे का कॉन्सेप्ट अब देखते हैं हम लोग इसका। अब देखिए जब हम लोग बात कर लिए कि कुछ ऐसा बिहेवियर है किसका, सेंट्रल एटम का, तो सबसे पहले क्रिस्टल फील्ड थ्योरी को समझने के लिए हम लोग को डी ऑर्बिटल का कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। आपको याद होगा या आप पढ़े भी होंगे 11th class में एटॉमिक स्ट्रक्चर में कि डी ऑर्बिटल का शेप कैसा होता है। देखो सबसे पहली बात तो डी ऑर्बिटल का शेप कैसा है, डबल डम्बल है। शेप कैसा है, डबल डम्बल है, मतलब क्या, ये एटलीस्ट 2 एक्सिस कंसिस्ट करता है। एटलीस्ट कितना एक्सिस कंसिस्ट करता है, 2 एक्सिस कंसिस्ट करता है। ये 2 एक्सिस क्या हो सकता है, एक्स वाई हो सकता है, एक्स जेड हो सकता है, वाई जेड हो सकता है, या फिर क्या x square minus y square हो सकता है और जेड स्क्वायर हो सकता है। देखिए ऐसा ही कुछ कॉन्सेप्ट है ये। मैं थोड़ा सा आपको इस टॉपिक को रिवाइज कर रहा हूँ। मान लो हम लोग इस एक्सिस को, डी ऑर्बिटल के डिफरेंट एक्सिस को अगर हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मान लीजिए ये एक्स और वाई है, ओके, तो एक्स और वाई एक्सिस में आप क्या देख रहे होगे, अगर मान लो मेरा क्या हुआ डी एक्स वाई, तो डी एक्स वाई हो गया, तो इसका एक्सिस क्या होगा, ये एक्सिस के बिसाइड्स, मतलब इसके बीच में कुछ ऐसा इंटरेक्शन करता है, है ना, इसका एक्सिस कुछ ऐसा होता है, मतलब एक्सिस पे नहीं होता, बिसाइड the axis होता है। अगर मान लो मैं बात कर रहा हूँ एक्स जेड का, मान लो एक को हम एक्स मान लेंगे, एक को क्या मान लेंगे जेड, तो इसका भी क्या है, यही है, कुछ ऐसा होता है, ओके। अगर मान लो मैं बात करता हूँ वाई जेड का, तो इसको हम वाई मान लेंगे, इसको हम जेड मान लेंगे, तो ये भी क्या होगा, बिसाइड the axis है, कुछ ऐसा है, ओके। अगर हम लोग बात करते हैं x square minus I y square का, तो ये क्या होता है, ऑन the axis होता है। देखिए ये एक्स हो गया और ये आपका क्या हो गया, वाई हो गया, तो ये क्या होता है, ऑन the axis होता है। ध्यान देने की बात यही है आपको, देखिए ये तीन जो आप देख रहे हो d x y, d x z और डी वाई जेड जो है, ये क्या है, बिसाइड the axis है, एक्सिस के ऊपर नहीं है, एक्सिस के बगल में है ये। जबकि d x square minus y square जो है वो ऑन the axis है और डी जेड स्क्वायर भी ऑन the axis ही होता है। देखो डी जेड स्क्वायर एक्चुअली में ऑन the axis होता है, इसको हम लोग ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं, देखिए इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग इसको, पढ़े होंगे आप, है ना, 11th class में आपको बताया गया होगा ये बातें, ओके। तो ये है आपका डी जेड स्क्वायर, ये जेड एक्सिस है आपका, ओके। तो जब भी हम लोग डी ऑर्बिटल के कॉन्सेप्ट को देखते हैं इन Co-ordination compound, तो हमको क्या पता चलता है कि ये जो पांच एक्सिस है, ये जो पांच एक्सिस है, एक्सिस कौन कौन सा है? dxy, dxz, dyz, dx square minus y square और dz square. ये पांच एक्सिस जो होता है ना, ये पांचों जो एक्सिस है, ये पांच जो ऑर्बिटल है हमारा, एक्सिस नहीं, पांच जो ऑर्बिटल है, इस पांचों ऑर्बिटल की एनर्जी क्या है? सिमिलर एनर्जी है। और जब सिमिलर एनर्जी है तो ये क्या है? डिजेनरेट है। ये क्या है? डिजेनरेटिव नेचर का है ये, मतलब सबका एनर्जी सेम है। वही है देखो, d orbital of central atom maintain degeneracy under free state. जब हमारा central metal atom free state में है ना, तो क्या है, उसके जो 5 डी ऑर्बिटल्स है ना, वो डिजेनरेसी मेंटेन करता है, मतलब वो सबके सब सेम एनर्जी वाले होते हैं। ओके, जिसमें तीन एक्सिस जो हमारा देख रहे हो, dxy, dxz, dyz जो होता है वो बिसाइड the axis होता है, जबकि dx square y square minus y square और dz square जो मेरा होता है, dz square है, ये ऑन the axis होता है। क्लियर है बात? अब देखिए, जब एक लिगेंड इंटरैक्ट करता है उस सेंट्रल मेटल पर, जब ये फ्री स्टेट था तो कुछ ऐसा था, लेकिन जब वो इंटरैक्शन होता है सेंट्रल मेटल का किसके ऊपर, सॉरी सेंट्रल मेटल पर लिगेंड का, तो क्या होता है? आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए, but when interact with ligand electron degeneracy disturbed, है ना, इलेक्ट्रॉन की डिजेनरेसी क्या हो जाती है? डिस्टर्ब हो जाती है। And d orbital get splits, और डी ऑर्बिटल क्या हो जाता है? स्प्लिट कर जाता है। समझ में आ रही बात कि जब इंटरैक्शन होता है लिगेंड का तो डी ऑर्बिटल जो है ना वो स्प्लिट करने लगता है due to changing of energy, energy के चेंजेज के वजह से, क्योंकि डी ऑर्बिटल के क्योंकि लिगेंड के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना वो उसके टुवार्ड्स क्या करते हैं, इंटरैक्ट करते हैं। तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी का यही सबसे स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट आता है। अब जब इंटरैक्ट करेगा तो वो जो डी ऑर्बिटल आप देख रहे हो ना, उसमें क्या होगा, स्प्लिटिंग होगा। कैसे स्प्लिट करेगा देखिए जरा सा। मान लीजिए ये डी ऑर्बिटल मैं लिख रहा हूँ, देखिए ये तीन एक्सिस मेरा क्या है, बिसाइड the axis है, और ये दो मेरा क्या है, अलॉन्ग the axis है। ये दो मेरा क्या है, अलॉन्ग the axis है, और ये क्या है, बिसाइड the axis है। ठीक, ये क्या है भाई, dxy, इसको हम मानते हैं dxz और इसको मानते हैं dyz। ये हो गया dx square minus y square, ये हो गया dz square. अब इसकी एनर्जी जैसे ही स्प्लिटिंग होगा, जैसे ही इंटरेक्शन होगा ना लिगेंड का, तो इसकी एनर्जी थोड़ी हाई हो जाएगी, ये थोड़ा हाई एनर्जी में आ जाएगा। देखिए, देख लो, अगर मैं एनर्जी को ऐसे दिखलाऊं तो इसकी एनर्जी थोड़ी हाई हो गई है। अब जब हाई हो जाएगी तो क्या होगा, ये टूटेगा, ये क्या हो जाएगा, स्प्लिट करेगा, और स्प्लिट करेगा दो अलग अलग पार्ट में। तो एक स्प्लिटिंग जो होगा वो क्या होगा, लेस एनर्जी वाला, और एक स्प्लिटिंग होगा ज़्यादा एनर्जी वाला। तो अगर हम लोग डिफरेंट टाइप के स्ट्रक्चर में देखते हैं इसको, तो ऑक्टाहेड्रल में ये कुछ अलग होता है और टेट्राहेड्रल में ये कुछ अलग होता है। अगर हम लोग ऑक्टाहेड्रल को देखेंगे तो आप देखिएगा इसके ऊपर में आएगा आपको दो जो एलोंग the axis होगा। एलोंग the axis कहने का मतलब क्या, dx square minus y square होगा और यहाँ होगा dz square. और नीचे जो जिसकी एनर्जी सबसे कम होगी वो क्या आ जाएगा, वो बिसाइड the axis हो जाएगा, वो हो जाएगा dxy, dxz और dyz। Okay, कुछ ऐसा कंडीशन होता है। इसी कंडीशन को हम लोग देखिए आगे मैं बता रहा हूँ आपको, तो इसी कंडीशन को हम लोग को देखना है, आगे देखते हैं हम लोग। देखिए ऐसा ही कुछ है। देखिए देखिए क्या कहता है ये कि crystal field split in octahedral complex. अब इस ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में आप देखिए ये 5 ऑर्बिटल मैंने बनाया है आपको, dxy, dyz, dxz, ये हो गया dx square minus y square, ये dz square, ये ऑन the axis हो, ये जो दोनों हो गया ये ऑन the axis हो गया, और ये क्या हो गया बिसाइड the axis. देखिए इसकी एनर्जी लेवल थोड़ी बढ़ गई, उसके बाद क्या हुआ, स्प्लिट कर गया ये। जब स्प्लिट करेगा तो देख रहे हैं जो ऑन the axis होगा, जो ऑन the axis होगा उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं EG से। ये क्या है, ऑन the axis है, और इसकी एनर्जी क्या है, इसकी एनर्जी जो है वो क्या है, वो हाई है, ऑन the axis है। ओके, और जो लोअर जिसकी एनर्जी कम है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, T2G।
क्या बोलते हैं? T2G। और इसमें कौन आएगा? ये तीनों एक्सिस आ जाएंगे, मतलब dxy, dyz और dxz, ये तीनों आ जाएंगे। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? T2G। Okay, और इस दोनों के एनर्जी के बीच का जो सेंटर आप देख रहे हो, जिसको बोलते हैं बैरी सेंटर। देखो ये एनर्जी का स्प्लिटिंग का ग्राफ है, इसको हम लोग बोलते हैं बैरी सेंटर। बैरी सेंटर को देखिए, डेल, इसके बीच का जो एनर्जी, एवरेज एनर्जी जो है उसको डेल not से दिखलाया जाता है। एक्चुअली में ये जो डेल not आप देख रहे हो ना, ये इसको आप ओ के जैसा ट्रीट करते हो, that is for octahedral. किसके लिए ट्रीट होगा ये? ऑक्टाहेड्रल के लिए ट्रीट होगा। ओके, तो स्प्लिटिंग में आपको क्या बातें याद रखनी है? स्प्लिटिंग में आपको ये बातें याद रखनी है कि ऑक्टाहेड्रल का अगर स्प्लिटिंग है तो किसकी एनर्जी हाई होगी? जो ऑन the axis है, मतलब dx square minus y square और dz square का। जबकि किसकी एनर्जी कम होगी? T2G, that is on जो along the axis, sorry beside the axis है, मतलब dxy, dyz और dxz का। ओके, तो इम्पॉर्टेंट बात आपको क्या याद रखनी है कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स जब बनेगा तो डी ऑर्बिटल जो होगा वो स्प्लिट करेगा, और स्प्लिट करेगा तो ऑन the axis का एनर्जी ज़्यादा और बिसाइड the axis का एनर्जी कम। अच्छा, एक बात और यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि आखिर इसका एनर्जी ज़्यादा क्यों है। इसको आप ऐसे समझिए, देखिए ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स को अगर हम लोग देखते हैं तो कुछ इस टाइप का एक्सिस है। देखिए यहाँ पे मेटल है, देखिए तो कुछ ये एक्सिस पे है, इसी एक्सिस पे है, और एक आपका ये एक्सिस हो गया। ओके, तो आप देखिए ये अगर एक एक्सिस, देखो इसके और इसके बीच में 90 डिग्री का एंगल है, तो एक एक्सिस को अगर हम लोग एक्स मानते हैं, एक को वाई मानते हैं और एक को जेड मानते हैं। क्लियर है बात? तो तीन एक्सिस अगर हमारा है, अब ये चूंकि लिगेंड जो हमारा है उसका इंटरेक्शन क्या है, ऑन the axis है। यही बात आपको याद रखना है कि ऑक्टाहेड्रल जब होगा ना तो लिगेंड का जो इंटरेक्शन होगा, उसका जो अप्रोच होगा, अप्रोच किधर करेगा वो, लिगेंड का अप्रोच किधर होगा, ऑन the axis. आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, देखो ऑक्टाहेड्रल है तो लिगेंड कहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, तो ये ऑन the axis हुआ ना, क्योंकि सबके बीच में 90 डिग्री का एंगल है हमारा। देखो इसके बीच में 90 डिग्री का एंगल है, ये जो मैंने आपको बताया था कि ये एबव the axis है, ये बिलो the axis है, तो एबव the axis और ये जो प्लेन है मेरा उसके बीच में भी 90 डिग्री का एंगल है, मतलब इंटरेक्शन क्या होगा इसका, ऑन the axis होगा। तो जब ऑन the axis होगा तो एनर्जी किसकी ज़्यादा होगी, ऑन the axis वाले की, और जो बिसाइड the axis होगा उसकी एनर्जी क्या होगी, कम होगी।
यही बात आपको याद रखना है। साथ में आपको क्या याद रखना है, जो बीच का जो सेंटर है उसको बोलते हैं बैरी सेंटर, और ये आपका क्या हुआ, एवरेज एनर्जी हुआ। चूँकि ऑक्टाहेड्रल के लिए जो एनर्जी चेंजेज होगा उसको हम लोग डेल not से रिप्रेजेंट करते हैं, नॉट वो ऑक्टाहेड्रल के जैसा बिहेव करता है ये। ओके, और क्या बात याद रखना है कि ऑन the axis जो होगा उसको हम लोग बोलेंगे ईजी, और जो बिलो the axis होगा या बिसाइड the axis होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, T2G। Clear है बात? चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको आगे समझते हैं। अब देखिए, अब डिफरेंट फील्ड का जो लिगेंड होगा ना उसका अलग अलग कंडीशन होता है। देखिए, a strong field produce large splitting और weak field produce small splitting. कैसे समझते हैं इसको हम लोग, तो मैं इसको आपको अलग से बता देता हूँ। देखिए क्या बोला गया है, strong field produce large splitting, weak field produce small splitting. मान लो ये हमारा ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ऑक्टाहेड्रल मतलब सॉरी डी ऑर्बिटल है। अब इस डी ऑर्बिटल में स्प्लिटिंग हुआ, मान लो ये दो टाइप का स्प्लिटिंग मैं आपको दिखला रहा हूँ। देखिए सबसे ऊपर क्या होगा, ईजी, नीचे क्या होगा हमारा T2G। मैं बार बार इस चीज़ को बता रहा हूँ कि ईजी में कौन होगा, ऑन the axis, T2G में कौन होगा, बिसाइड the axis. Easy हो गया और ये हो गया T2G। Okay, clear है बात। अब देखिए एक और मैं स्प्लिटिंग बता रहा हूँ आपको, फिर से वही ईजी और T2G। Okay, अब जरा ध्यान देना इस बात को। देखो अगर क्या है, वीक फील्ड है, अगर वीक फील्ड लिजेंड है तो देखिए इसके बीच का एनर्जी गैप क्या है, कम है। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो उसके बीच का एनर्जी गैप क्या है, ज़्यादा है। समझ में आ रही है बात? इसके लिए डेल not का वैल्यू कम होगा और इसके लिए डेल not का वैल्यू क्या होगा, ज़्यादा होगा। यही बताया जा रहा है यहाँ पे कि strong field produce large splitting, large splitting, weak field produce a small splitting. देखिए वीक फील्ड का स्प्लिटिंग क्या है, स्मॉल है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए, अब बात करते हैं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का। देखो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या होता है। एक्चुअली में स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज एक सीरीज है जो आपको ये बतलाता है कि कौन से लिगेंड का फील्ड जो होगा वो स्ट्रांग होगा और कौन से लिगेंड का फील्ड जो होगा वीक होगा, on the basis of absorption of light by the complexes in different ligand. वही है, देखिए, it is the series of ligand on the basis of experimental determination of absorption of light by complexes with different ligand.
तो देखिएगा आप NCERT में आपका स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ बनाया गया है। इसका मैं एक ट्रिक भी आपको बता दूंगा। H2- है, फ्लोराइड माइनस है, OH- है, C2O4 2- है, H2O है, NCS- है, यहाँ पे एडिटा दिया हुआ है 4-, NH2 आपको मिल जाएगा, N मिल जाएगा आपको, CN मिल जाएगा और CO मिल जाएगा। क्लियर? ये है स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। इस स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में देख रहे हैं इधर वाले जितने भी आप देख रहे हो ये सब क्या है, वीक फील्ड है, और इधर वाले जितने भी आप देख रहे हो वो स्ट्रॉन्ग फील्ड है। On the basis of their क्या है, पार्टिसिपेशन है, मतलब कि डिफरेंट पार्टिसिपेट कर दिया गया है इसको कि कौन सा वीक फील्ड है और कौन सा स्ट्रॉन्ग फील्ड है। ओके, तो जनरली आप क्या पाओगे, सो देखो हेलोजन वाले जो एटम होते हैं ना वो प्रायः क्या है, वीक फील्ड लीजेंड में आते हैं। देख रहे हैं हेलोजन वाले ना, I, Br, Cl, S, S, sulphur भी वीक फील्ड में आता है। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड में आप देखिएगा तो कौन आ रहा है, देखिए यहाँ से आइए, ये तो ऑक्सीजन भी देखिए वीक फील्ड में है, स्ट्रॉन्ग फील्ड में कौन आएगा तो देखिए NCS आ जाएगा, एडेटा देखिए आ रहा है, NH2 आ रहा है, N आ रहा है, CN आ रहा है, CO आ रहा है, ये सब स्ट्रॉन्ग फील्ड में आता है। ओके, क्लियर है बात? आगे बढ़ जाएं हम लोग। अब आगे मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट दे देता हूँ क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का। देखिए यही मैंने आपको बताया था कि वीक फील्ड है और स्ट्रॉन्ग फील्ड है तो क्या होगा। अब देखिए अगर मैं क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी की बात करता हूँ तो आपको याद होगा, देखिए ये वाला हिस्सा को हम लोग क्या बोलते हैं, बैरी सेंटर। ओके, और इस बैरी सेंटर को अगर हम लोग देखें तो हमको क्या पता चलता है कि ये जो पॉइंट मेरा है, देखिए ये जो पॉइंट है यहाँ पे क्या है, एनर्जी लेवल ऑलमोस्ट जीरो है। तो जब एनर्जी लेवल ऑलमोस्ट जीरो है तो ये जो टू जो splitting form of d orbital है वो बाकी से कितना ज़्यादा है। तो अगर हम लोग ये 5 ऑर्बिटल को तोड़ रहे हैं तो ये कितना ज़्यादा है, तो देखिए 3 ज़्यादा है। देखिए दो अगर पहुंचा हुआ है तो इसका मतलब 3 ज़्यादा है, कहने का मतलब ये क्या है, ज़्यादा है तो प्लस का साइन दे रहे हैं और प्लस क्या करेंगे 3/5 डेल not. और अगर हम लोग इसको देखें तो कितना कम है इस मिडिल से, मतलब इस 0 पॉइंट से कितना कम है, तो हम इसको कम के लिए माइनस लिखेंगे, -2/5 डेल्टा not. अगर इस वैल्यू को आप निकालिएगा तो इस वैल्यू का आपको कितना आएगा, 0.6।
डेल्टा not, और इस वैल्यू को आप निकालिएगा तो कितना आएगा, 0.4 डेल्टा not. अब इसी से आप क्या निकाल सकते हैं, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी निकाल सकते हैं, है ना। क्या निकाल सकते हैं आप, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी। देखिए क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी को निकालने के लिए आपको करना क्या है, बहुत आसान है। करते क्या है हम लोग कि जितना मतलब कितना बढ़ा हुआ है, मैं पहले उसकी बात कर रहा हूँ, तो 0.6 डेल्टा not into कर देंगे A plus B into minus 0.4 delta naught, यही करेंगे हम लोग। देखिए ये फॉर्मूला आप यूज़ कीजिए, है क्या ये, देखिए मैं बता रहा हूँ आपको। अगर हम लोग ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात करें तो सब ये वाला वैल्यू ए जो है ना वो क्या हो जाएगा, Eg, और बी का वैल्यू हो जाएगा T2g। देखिए यही है ये, मतलब Eg में जितने इलेक्ट्रॉन को आपने डाला, यहाँ मैं लिख देता हूँ इलेक्ट्रॉन्स इन Eg का मतलब क्या, हाई एनर्जी वाला, और T2g का मतलब क्या, या ऑन the axis बोल सकते हैं, ऑन the axis, और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बिसाइड the axis, मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन रखेंगे उसको जो बिसाइड the axis होगा। ओके, क्लियर है बात। तो ये हो गया आपको क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी निकालने का तरीका। आगे बढ़ जाए हम लोग। अब देखिए ये मैंने बता दिया है ऑलरेडी आपको ये स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। अब देखिए क्या कहता है टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए, सॉरी ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए, कि अगर डेल not का वैल्यू मतलब एनर्जी गैप का वैल्यू P से, P देखिए क्या है, P का मतलब हो गया पेयरिंग एनर्जी, क्या हो गया, पेयरिंग एनर्जी। ओके, तो अगर कहता है कि डेल्टा not का वैल्यू से कहीं ज़्यादा है पेयरिंग एनर्जी, तो क्या होगा, fourth electron enter one of the EG orbital giving the configuration. देखिए fourth electron enter one of the orbital in giving configuration कहने का मतलब क्या हो गया कि T2g, देखो अगर चार इलेक्ट्रॉन मेरा है, मान लो ये मेरा ऑर्बिटल है, ये मेरा इजी हो गया और ये T2G है। तो हम इलेक्ट्रॉन को कैसे भरेंगे? हम इलेक्ट्रॉन को भरेंगे 1 2 3 4। देखिए वही हुआ ना, देखिए T2G में 3 और EG में क्या है 1, इस तरह से इलेक्ट्रॉन को भरेंगे, वही चीज़ बोल रहा है। और ये क्या बनाएगा? हाई एनर्जी कम्प्लेक्स बनाएगा। किसके लिए? वीक फील्ड लिजेंड के लिए। ऐसा क्यों है? क्योंकि पेयरिंग करेगा ही नहीं। पेयरिंग क्यों करेगा? क्योंकि पेयरिंग एनर्जी ही मेरा ज़्यादा है, तो पेयरिंग करने की ज़रूरत नहीं है। जब पेयरिंग एनर्जी जो एनर्जी गैप है उससे ज़्यादा है तो पेयरिंग नहीं करेगा। लेकिन जब देख रहे हो एनर्जी गैप से कम है पेयरिंग, तो पेयरिंग करेगा। देखिए fourth electron occupy T2G orbital with configuration T2G4, है ना। इसका मतलब क्या, वो पेयरिंग करेगा, और जब पेयरिंग करेगा तो क्या होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन जो होगा वो देखिए कुछ ऐसा हो जाएगा, और ये हिस्सा जो होगा वो आपका क्या होगा, खाली हो जाएगा। देखिए strong field ligand, low energy complex, okay. तो इस तरह से D4 से D7 तक जो होता है वो more stable strong field than weak field, है ना। चूँकि स्ट्रॉन्ग फील्ड जो होगा वो D4 से D7 तक में क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा, जबकि वीक फील्ड जो होगा वो कंपेरेटिवली कम स्टेबल होगा। क्लियर है बात ये? आगे बढ़ जाए हम लोग अब। तो चलिए इसके बाद हम लोग देख लेते हैं टेट्राहेड्रल कम्प्लेक्स में। देखिए crystal field splitting in tetrahedral complex, ये जस्ट ऑक्टाहेड्रल का जस्ट उल्टा होता है। क्या होता है इसमें, देखिए T2G वाला जो होगा उसकी एनर्जी हाई हो जाएगी और EG की एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ऐसे कंडीशन में देखिए यही है, वो सेम कंडीशन है, बस आपको याद क्या रखना है कि T2G ऊपर और EG क्या नीचे। और चूंकि ये टेट्राहेड्रल कम्प्लेक्स के लिए है तो डेल not का यूज नहीं होता है यहाँ पे। यहाँ पे क्या यूज होता है, डेल टी का यूज होता है। बाकी सारा फेनोमेनन जो आपका होगा वो एज it is होगा, जैसे हम लोग <clears throat> octahedral में पढ़ रहे थे। वो स्ट्रॉन्ग फील्ड अगर है, वीक फील्ड अगर है तो अलग ढंग से उसको ट्रीट करेंगे हम लोग। अगर वीक फील्ड हमारा है तो इसका मतलब क्या है, एनर्जी पेयरिंग जो होगा वो क्या होगा, ज़्यादा होगा। और जब एनर्जी पेयरिंग ज़्यादा होगा एनर्जी गैप से तो हाई स्पीड कम्प्लेक्स फॉलो करेगा। और ये क्या करेगा, आप ये भी कह सकते हो कि ये फॉलो करेगा किसको, हुंड्स रूल को। किसको फॉलो करेगा, हुंड्स रूल को। किसके लिए, ये कंडीशन किसके लिए है, वीक फील्ड के लिए है। और अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड आ गया तो क्या होगा, not follow Hund's rule. ये बात आप याद रखिएगा, ये हुंड्स रूल को फॉलो नहीं करेगा, है ना। हुंड्स रूल आप समझ रहे हैं ना, हुंड्स रूल क्या कहता था, मैं थोड़ा सा आपको याद दिला दूं।
कि 1 2 3 4 5, मतलब इस तरह से हम लोग इलेक्ट्रॉन को भरते हैं। और अगर ये हुंड्स रूल फॉलो नहीं करेगा, ये तो हुआ कि करेगा, अगर ये नहीं करेगा तो क्या होगा, पेयरिंग होगा, और जब पेयरिंग होगा तो इलेक्ट्रॉन जो होगा वो अंदर की तरफ मूव कर जाएगा। तो ये डिपेंड करता है कि कौन सा लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है या फिर वीक फील्ड लिगेंड है। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड का ये कॉन्सेप्ट है, वीक फील्ड लिगेंड का ये कॉन्सेप्ट है। ओके, तो इस तरह से हम लोगों ने समझ लिया क्या टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल का complexes specially in crystal field theory. अब इसके बाद का एक और टॉपिक आपका बच जाता है, दो टॉपिक और बच जाता है आपके लिए। एक टॉपिक आपका हो जाएगा इसमें जो मैं आपको बता दूंगा कलर कम्प्लेक्सेस, और दूसरा मैं फिर आपको बता दूंगा इसी से related that is carbonyl compound के बारे में थोड़ा सा आपको पढ़ना है। फिर हम लोग इसके एप्लीकेशन जान लेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये सब सारा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का इस चैनल पे बने रहने के लिए।